नमस्खार दोस्तों आपका स्वागत है अमारे चैनल में आज मैं बात करने वाला हूं महिंद्रा की X rpm डब्लों के बारे में बात करेंगे उसकी एलेक्ट्रिक वर्जन कब तक लौँच होगा उसके बारे में भी बात करेंगे आज सब कुछ हम बात करेंगे उसके बारे में तो हमारे साथ जुड़े रही है और विश वीडियो को अंतक देखी है आपको पता ही होगा महिंद्रा XUV300 फरवरी 28 में होगी लोंच एसाना उसमें ठोगी हो गया है फिलाल वो महिंद्रा S201 से जानी जाती थी उसका नामकरन ओगनेश डिसेंबर 28 राक हो चुका है जोकी XUV300 हो चुका है आप XUV300 बोल सकते या XUV300 बोल सकते आपमें जो बन हैं बोल सकते है हमें तो पता ही था महिंद्रा XUV300 रखने वाली है उसका S201 का नाम तो फिलाल वो नामस कर दिया है वो परवरी 2018 में आपको इंडिया की सड़कों पर दोड़ती नजर आएगी आपको नहीं में जरा XUV300 से योक टीवोली पर अधारित होगी और कंपनी का दवा है कि भारतिय स्पेसिपिक किसन वाली इस SUV में ज्यादा प्रीमियम और हाई टेक फीचर दिये जाएंगे यह SUV पेट्रल और डिजन इंजिन ओप्सन के साथ आएगी हलाकि कंपनी ने इसके पावर ट्रेंस के बारे में अभी ज्यादा जाएंगा नहीं दी है लेकिन यह बेस्ट इन क्लास टॉक आउटपूट देगी इसा बता रहे है देखते है कितना आउटपूट देती है या नहीं देती है और क्या कुछ करती है यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा आपको इसमें 1.5 लिटर डिजल एंजिन और नया डेवलेप्ट किया गया है 1.2 लिटर जी इसी टर्बो चार्ट पेटल एंजिन दिया जाएगा अगर ट्रांसमिसन की बात करें तो आपको 6-speed manual gearbox मिलेगा साथ में आपका 7th होगा यह 20 का गयर होगा जस्टोकिंग 6-speed gearbox के साथ मिलेगा आपको अच्छी बात है वहीं हम बात करें इलेक्ट्रिक कार के बारे में जो बताया है महिंद्रा ने कि हम अपनी TUV300 को इलेक्ट्रिक वर्जन 2020 में कर देंगे लोंच ऐसा बताया है फिलाल अभी उसने अभी तो 2020 आपको पताई कितना लंबा है दो साल का करीब वक्त है तो अभी फिलाल उसने अभी अनौश्मेट कर दिया है तो देखते हैं अनौश्मेट कर दिया है तो लाएंगे भी वैसे महिंद्रा की इलेक्ट्रिक ओटो भी आपको देखने को मिलती होगी कई जगा पर और उसकी कारे भी देखने को मिलते होगी इलेक्ट्रिक में वैसे महिंद्रा इलेक्ट्रिक में गुस चुकी है अंदर तो आने वाले समय में आपको इलेक्ट्रिक देखने को मिलेगी ज्यादा महिंद्रा की कारे वैसे उसने ये भी बताया कि हम के यूवी 100 का भी इलेक्ट्रिक वेर्जन बाजार में लॉंच करेंगे आपको पता ही होगा महिंद्रा का के यूवी 100 आता है जो पेट्रोल में डिजल में उपलब्ध है महिंद्रा इलेक्ट्रिक की बैटरी की के स्पेसिक्पिकिसन आपको नहीं मिलेगी फिलालू उसने कुछ नहीं बताया है वो कैसे बताते उसके पास है भी नहीं होती तो बताते ने आपको महिंद्रा अब इलेक्टरिक वहानों को बनाने के बज़ाए इलेक्टरिक पावर ट्रेप पर ज़्यादा फोकस कर रही है SM में अब इलेक्ट्रिक वहानों का निर्मार महिंद्रा कंपनी करेगी ताकि महिंद्रा इलेक्ट्रिक कंपनी EV टेक्नोलजियों को विक्सित और सप्लाय कर सके महिंद्रा इन वक्त 48 किलो वोट और 72 किलो वाली बेटरी बनाने पर काम कर रही है हलाकि माना जा रहा है कि नहीं SUV में इलेक्ट्रिक वेरियंट में ज्यादा शम्ता वाली बेटरी दीज जाएगी ताकि आपको ज्यादा रनिंग मिले तो देखते हैं कब तक आती है इलेक्ट्रिक वर्जन बोला फिलाल तो बोला उसने तो जार विस्तक है और ये TUV300 आपको फरवरी में साहद देखने को मिल जाएगी पेटरलो डीजल वेरियंट में आई होप उसमें अच्छे फीचर आपको मिले अच्छी सेप्टी फीचर मिले तो ये कुछ काम बन पाएगा कुछ यूनिक लाना चाहिए, कुछ अच्छा लाना चाहिए तब ही मार्केट में आपका नाम बड़ेगा, आपका वेल्यू बड़ेगा तो आई होप कुछ अच्छा करके आए और अच्छा लेके आए तो ये थी मेरी तरब से एक चोटी शी वीडियो आपके लिए आपकी इनफॉर्मेशन के लिए अगर अच्छी लगए लाइक कर देना अच्छी नहीं लगए और डिसलैक कर देना और कुछ भी आपके मन में जो भी सवाल जवाब भी इस वीडियो के रिलेटेड तो कमेट कर देना वो इस नहीं आया है या कुछ समझ में नहीं आया है तो कुछ भी कमेट कर देना है मैंने को क्या करना है कुछ आप बोलोगे नहीं वैसे ही चले जाए को तो मुझे क्या पता चलेगा तो अच्छा लगए सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन को प्रेस भी कर देना ताकि जब वीडियो अप्लोट कर सबसे पहले आप तक मिल जाए आपको जहां भी रहे आप सूखी रहे